हेलो एवरीवन, हाल ही में जो नेवी एमआर की वैकेंसी आई है दोस्तों, उन उस संबंध में आज का वीडियो जो है दोस्तों ये जारी किया जा रहा है। नाइनटीन ऑफ जुलाई यानी आज की तारीख से जो है इसके फॉर्म भरने जारी हो चुके हैं, शुरू हो चुके हैं और टाइम जो है वो बहुत ही कम दिया गया है। सो इसीलिए जो है इस वीडियो के माध्यम से ही आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स को, जिन सभी का सपना है नेवी में जाने का और एमआर की पोस्ट पे जो है वो सर्विसेज देने की अपनी, तो दोस्तों उस संबंध में ही इस वीडियो को हम आपके सामने लेके आए हैं। सो इंपॉर्टेंट थिंग्स जो हमको अभी फिलहाल जल्द जल्द से जल्द जान ध्यान रखनी है, जान लेनी है, वो क्या है कि ये कौन सी वाली वैकेंसी है। अक्टूबर 2021 के बैच की रिक्रूटमेंट वैकेंसी दोस्तों, अभी 10 दिन पहले ही ये वैकेंसी आई थी और इससे संबंध में जो हमारे को इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जाननी जरूरी है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो तारीख है दोस्तों फॉर्म वगैरह भरने की, वो आज की तारीख यानी कि नाइनटीन्थ ऑफ जुलाई से फॉर्म भरने शुरू हो चुके हैं, राइट। और जैसा कि आपको मैंने बताया दोस्तों कि हमारे पास थोड़ा समय इस बार कम है बहुत, है ना, क्योंकि सिर्फ पांच ही दिन आप लोगों को मिलेंगे इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। नाइनटीन्थ टू ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई तक ही जो है दोस्तों फॉर्म्स वगैरह भरे जाएंगे, ऑनलाइन फॉर्म। एग्जाम की डेट के संबंध में आपको फिलहाल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी फिलहाल जो है दोस्तों नोटिफिकेशन के में जो जारी हुआ है कुछ दिनों पहले, उसमें कहीं पर भी एग्जाम डेट को लेकर के कहीं पर भी कोई भी डिस्क्लोजर नहीं किया गया है, कोई भी रेवलेशन यानी एग्जाम की डेट को उजागर नहीं किया गया है। जल्द ही जो है प्रिंट मीडिया या वेबसाइट के माध्यम से एग्जाम डेट जो है वो अनाउंस कर दी जाएगी। आगे बढ़ता हूं और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो दोस्तों वहां पर क्या थी कि पांच दिन ही हमको मिले हैं, जिसमें से आज हमारा 19 का दिन जो है वो निकल चुका है, right. Online applications are invited from unmarried male, ठीक है, इन the October twenty first वाला बैच के नाम से इसको ध्यान रखना है। नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो हमारी कितनी है, 350 वैकेंसीज है। आगे चलता हूं, एप्लीकेशन फी जो है वो जीरो है for all categories, no application fee for all candidates only. जो आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी करोगे सो सिर्फ उसमें जो आपको जो चार्ज देना होता है बस आपको वही देना है, अदरवाइज एग्जाम ऑनलाइन अपेयर करने के लिए आपको कोई भी अलग से एग्जाम फी देने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं, एज क्राइटेरिया क्या रखा गया है, सबसे अहम सवाल जो हर बच्चा एग्जाम में का फॉर्म भरने से पहले इस बात को तो हमेशा जो है वो, इस बात पर तो हमेशा जो है हर बच्चा गौर करता ही करता है। तो दोस्तों फर्स्ट अप्रैल 2001 से लेकर के थर्टीएथ ऑफ अप्रैल 2004 तक का इसमें एज क्राइटेरिया दोस्तों रखा गया है। आई रिपीट, 1 अप्रैल 2001 से लेकर के जिनका भी डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल, 1 अप्रैल 2001 से लेकर के 30 अप्रैल 2004 तक का आता है, के बीच में है या इस दौरान है, वो सभी पात्र हैं एग्जाम देने के। फिर आगे चलते हैं, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या है। वैकेंसी ही एमआर की है तो ऑब्वियस सी बात है, समझ ही गए होंगे आप लोग। Must have passed matriculation exam from the boards, कोई भी रिकॉग्नाइज्ड मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से हो, यानी स्टेट बोर्ड हो या सेंट्रल बोर्ड हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। मैट्रिकुलेशन एग्जाम उस कैंडिडेट का क्लियर होना चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों, और फिजिकल क्राइटेरिया जो है वो क्या है वो भी आप लोग जान लीजिए। तो दोस्तों <clears throat> हाइट जो है वो है 157 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए मिनिमम, है ना, कैंडिडेट की। 1600 मीटर यानी 1.6 किलोमीटर जो है रनिंग 7 मिनट्स में, जो कि बहुत आसान है। अगर आप एक महीना भी अगर एग्जाम के बाद में या रेगुलर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो 7 मिनट के अंदर मैदान के 4 चक्कर निकालना कोई भी मुश्किल काम दोस्तों नहीं होता है। ठीक है, फिर उठक बैठक जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं स्क्वाट्स, है ना, 20 निकालने हैं, ये भी ध्यान रखना है। सीने के बारे में अगर हम बात करें तो कहीं पर भी मापदंड दिया हुआ नहीं कि न्यूनतम कितना होना चाहिए, बस हमेशा यही दिया जाता है कि 5 सेंटीमीटर का फुलाव आना जरूरी है। यानी आप जब सांस लेते हैं तो आपके सीने में 5 सेंटीमीटर का फुलाव आना, एक्सपेंशन आना, वो कंपलसरी होता है दोस्तों। ठीक है, आगे चलता हूं और इसके अलावा जो आपको जानने के लिए ज़रूरी बात जो है एग्जाम पैटर्न को लेकर के जान लीजिए। मोड ऑफ एग्जाम क्या होगा दोस्तों? मोड ऑफ एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा। ये किस तरह के सवाल आएंगे, सभी सवाल आपसे एमसीक्यू बेस्ड होंगे, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे। टोटल क्वेश्चंस कितने होंगे? 50 होंगे। टोटल मार्क्स कितने होंगे? 50, यानी करेक्ट आंसर पर आपको एक अंक मिलेगा और नेगेटिव मार्किंग जो है वो 1/4 यानी 0.25 आपका अंक काट लिया जाएगा। परीक्षा का, एग्जाम का ड्यूरेशन कितना होगा? The test will be of 30 minutes. ठीक है दोस्तों, एंड आगे जनरल अवेयरनेस को लेकर से इसे लेकर आपके आपसे 25 सवाल उसके बनते हैं। जनरल साइंस से सेक्शन से आपके 12 से 13 सवाल जो है वो पूछे जाते हैं और जनरल मैथमेटिक्स जो आपके स्कूल लेवल की होती है उससे आपके 12 से 13 सवाल दोस्तों पूछे जाते हैं। तो ये है आपका पूरा पेपर का पैटर्न, जिसमें जनरल साइंस है, जनरल नॉलेज है और साथ में कुछ सवाल आपके 10 से 12 से 13 सवाल आपके गणित के यानी मैथमेटिक्स के पूछे जाते हैं। ये पूरा आपका पेपर का दोस्तों पैटर्न है, राइट। और उत्कर्ष के बिहाफ से आपको मैं बता देना चाहता हूं कि ऑनलाइन कोर्स भी जो है ऐप में अवेलेबल है। आप चाहें तो वहां से भी ऑनलाइन ऐप, ऑनलाइन जो है वो कोर्स उत्कर्ष ऐप का डाउनलोड करके वहां से आप ऑनलाइन कोर्स उत्कर्ष से आपके नेवी एमआर के एग्जाम की तैयारी के लिए वहां से आप अफोर्डेबल चार्जेस में, अफोर्डेबल जो है वो कोर्स फी के अंदर वहां से आप कोर्स परचेज कर सकते हैं। सो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी हमारी एमआर को लेकर के और फॉर्म्स भरना शुरू हो चुके हैं। मैं आपसे यही कहूँगा कि इंतज़ार करने में समझदारी नहीं होगी अपने आप के अंदर। हम ये ना सोचें कि अभी थोड़ा समय है, थोड़ा समय है, समय हमारा शुरू हो चुका है। केवल और केवल 23 जुलाई तक, यानी आज की तारीख को मिला करके 19 तारीख जुलाई को मिला करके हमारे को सिर्फ 5 दिन दिए गए हैं फॉर्म वगैरह भरने के लिए। लास्ट डेट का वेट नहीं करिएगा कि 23 तारीख को फॉर्म भरने की लास्ट डेट है तो मैं लास्ट डे जो है भर दूंगा या 22 तारीख को भर दूंगा। आप कोशिश करिएगा कि जो है वो आप जल्द से जल्द ही अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का काम जो है, पहली जो है ना, जो सबसे प्राइमरी प्रक्रिया है, पहले उसको फटाफट से आप पूरा करें, ताकि आप इस वाली झंझट से या इस वाले वर्कलोड से आप थोड़ा एक बार फ्री हो जाए, तो ताकि आप पूरे अच्छी तरह अपने पूरा फोकस जो है अपनी प्रिपरेशन पर रख सकेंगे। That's all for now, thank you so much.